नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है। आज इस क्लास में हम राजस्थान assistant professor की जो वैकेंसी है उसकी जो अपनी सेकंड यूनिट है उस पे चर्चा हम करेंगे। जो कुछ नए थिंकर्स जोड़े गए हैं तो उनमें से एक थिंकर का नाम है Meera kosambi। तो आज हम Meera kosambi को जानने का प्रयास करेंगे। तो आज हम इनके जीवन परिचय, इनकी अध्ययन विधि, इनके अध्ययन क्षेत्र, प्रमुख पुस्तकें और इनकी विषय वस्तु, इनकी पुस्तकों की क्या विषय वस्तु है पे चर्चा करने वाले हैं। पिछली बार भी मैंने ये क्लासेस लगाई थी और लगभग प्रश्न उन्हीं में से आए थे, लेकिन पिछली बार और अब की बार में बहुत अंतर है। अंतर क्या है? पहली बार जोड़े गए थे ये, इसलिए बेसिक चीजें पूछी गई थी, ज्यादातर किताबों के नाम पूछे गए थे। लेकिन अब की बार ऐसा नहीं होने वाला है। अब की बार इन जो नए थिंकर्स जोड़े गए हैं इनमें डीपली प्रश्न पूछे जाएंगे, तो हम डीपली अध्ययन अब की बार इनका करेंगे। तो पहले हम बात करते हैं इनके जीवन परिचय के बारे में। तो इनका जन्म 24 अप्रैल 1939 को पुणे महाराष्ट्र में हुआ। ये महाराष्ट्र की लेखिका हैं और इन्होंने महिलावादी और नगरीय अध्ययन पे मुख्य रूप से लिखा है। ये भारत की प्रमुख महिलावादी और नगरीय अध्ययनवेत्ता है। तो दो इनके अध्ययन क्षेत्र रहे हैं मुख्य रूप से। जन्म की बात करें तो इनके जन्म से ही इनको एक बौद्धिक वातावरण मिला। संस्कृत के अच्छे विद्वान इनके दादाजी थे धर्मानंद kosambi, और इनके पिताजी डीडी kosambi एक इतिहासकार, एक गणितज्ञ और एक सामाजिक विचारक रहे हैं। तो इनके जो बचपन का जो माहौल था उसका प्रभाव इनके जीवन पे भी पड़ा है और इस वजह से ये भी संस्कृत की एक अच्छी विद्वान थी। मराठी और अंग्रेजी भाषा में इन्होंने लिखा है। इनका लेखन कार्य है वो किसमें है? मराठी भाषा में है और अंग्रेजी भाषा में है। इन्होंने अपनी कॉलेजी जो शिक्षा है, उच्च शिक्षा है, वो फर्गुसन कॉलेज पुणे में ही प्राप्त की और पीएचडी करने के लिए ये स्वीडन के स्टॉकहोम विश्वविद्यालय चली गई। कहाँ इनका जो शोध कार्य है, इनका जो पीएचडी है वो कहाँ से है? स्टॉकहोम विश्वविद्यालय स्वीडन से है। इनके जो शोध का विषय है वो है 19वीं शताब्दी में प्रबोधन पर्व। 19वीं शताब्दी में प्रबोधन पर्व, तो यानी ज्यादातर इनका जो अध्ययन है वो 19वीं शताब्दी में रहा है। इसके बाद इन्होंने कुछ समय तक स्वीडन और बाद में अमेरिका के अंदर अध्यापन कार्य करवाया। अमेरिका में लंबा समय इन्होंने बिताया और इनके नाम से एसोसिएशन भी अमेरिका में बनी हुई है।
वहां से फिर भारत में आकर इन्होंने एस एन डी के विश्वविद्यालय में, जिसका पूरा नाम है श्रीमती नाथीबाई दामोदर ठाकरसी विश्वविद्यालय, बम्बई में है ये, यहां पर महिला अध्ययन एवं अनुसंधान केंद्र, महिला अध्ययन एवं अनुसंधान केंद्र के प्रमुख रूप के रूप में, निदेशक के रूप में इन्होंने लगभग 10 वर्षों तक कार्य किया। तो ज्यादातर जो इनका अध्ययन था वो इस महिला अध्ययन था, वो इस केंद्र के कारण रहा है। इनका जो लेखन है वो देखना, लेखन से इनके विषय भी क्लियर हो जाते हैं। इनका लेखन क्या है? नगरीय जीवन में महिलाओं की दशा। इनका लेखन है ज्यादातर वो किस पर है? नगरीय जीवन में महिलाओं की दशा। तो यहां दोनों पॉइंट इनके क्लियर हो जाते हैं। एक नगरीय जीवन पे इन्होंने काफी कुछ लिखा है और नगरीय जीवन में भी महिलाओं के बारे में इन्होंने काफी कुछ लिखा है। अगर इनके हम अध्ययन विधि की बात करें, अध्ययन विधि की बात करें, इन्होंने अध्ययन की विधि क्या अपनाई है, तो इन्होंने केस स्टडी, केस स्टडी की है, बंबई शहर की की है और पंडिता रमाबाई की केस स्टडी इन्होंने की है, यानी इन्होंने काफी गहराई से अध्ययन किया है। तो इस प्रकार से इन्होंने बदलते समाज में नारी की क्या दशा है, नारी का क्या स्थान है, नगरीकरण से महिलाओं के जीवन में क्या प्रभाव पड़ा है, निजी क्षेत्र विकसित होने से महिलाओं के जो निर्णय लेने की क्षमता है उसमें क्या परिवर्तन आया है, तो पे इन्होंने कार्य किया है। साथ में इन्होंने छह महिलाओं पर छह महिलाओं पर अध्ययन किए हैं। इन छह महिलाओं के नाम आपको पता होना चाहिए। ज्यादातर इनका जो कार्य है वो पंडिता रमाबाई पे है। रमाबाई एक भारत की प्रमुख समाज सुधारिका रही है। इन्होंने बम्बई में ही इनका जन्म हुआ था, इंटरकास्ट इन्होंने मैरिज की थी, ईसाई धर्म इन्होंने ग्रहण कर लिया। ये संस्कृत की बहुत अच्छी विद्वान रही है। अमेरिका में जाकर भी इन्होंने कार्य किया है। तो एक बहुत बड़ा नाम है समाज सेवा के क्षेत्र में पंडिता रमाबाई का। तो इन्होंने इन पे काफी कुछ अध्ययन किया है। इनके अलावा जो महाराष्ट्र की अनेक महिलाएं हैं, चाहे वो समाज सुधारक के क्षेत्र में हो या फिर वो साहित्य के क्षेत्र में हो, उन सब पे डीपली अध्ययन है वो Meera kosambi के द्वारा किया गया है। तो पंडिता रमाबाई, इसके अलावा आनंदीबाई, पार्वतीबाई अठावले का इन्होंने केस अध्ययन किया है, केस स्टडी किया है, स्टडी किया है, यानी गहराई से अध्ययन इन्होंने किया है। रमाबाई इनके लिए आकर्षण का केंद्र रही है। इन्होंने अंग्रेजी और मराठी भाषा में कुल 12 से ज्यादा पुस्तकों को लिखा है या फिर संपादित किया है।
तो अंग्रेजी और मराठी दोनों भाषाओं में इनका लेखन है वो अच्छा रहा है। इन्होंने भारत और महाराष्ट्र की, भारत और महाराष्ट्र की प्रमुख महिलाओं को अपने लेखन के माध्यम से भारत और दुनिया के सामने रखा है। इन महिलाओं में है पंडिता रमाबाई, आनंदीबाई जोशी, प्रेमा कांतक, काशीबाई कानिकर। ये प्रमुख महिलाएं हैं। और भी है, जब हम डीपली हम किताबों पे चर्चा करेंगे तो ये नाम और ज़्यादा आएंगे। आपके जो भी क्वेश्चन है, क्यूरीज है, आप चैट बॉक्स में लिख सकते हैं। इस क्लास के अंत में हम उन पे चर्चा करेंगे। तो आप हमारा एप्लीकेशन है sociology classes in Hindi के नाम से, उसको भी डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ पे आपको काफ़ी सारा कंटेंट है वो मिल सकता है। अब इनकी पुस्तकों पे चर्चा करें, क्योंकि अब की बार जो प्रश्न आएंगे वो पुस्तकों के नाम नहीं पूछे जाएंगे, बल्कि पुस्तकों में क्या लिखा है वो पूछा जाएगा। पिछली बार 2020 में जो एग्जाम हुआ था उसमें Meera kosambi से संबंधित तीन प्रश्न पूछे गए थे। कितने प्रश्न पूछे गए थे? तीन प्रश्न पूछे गए थे। उनमें से एक प्रश्न ये था, बॉम्बे इन ट्रांसिजन पुस्तक के लेखिका कौन है या लेखक कौन है, इस पुस्तक का नाम पूछा गया था। और दो प्रश्न पूछे गए थे कि इस पुस्तक में इन्होंने किन के साथ तुलना की है के बारे में पूछा गया है। तो जब मैं बात कर रहा था इनकी अध्ययन जो पद्धति है वो क्या है, केस स्टडी रही है। इन्होंने बम्बई शहर का गहराई से अध्ययन किया है और तुलनात्मक अध्ययन किया है। वो तुलना इन्होंने किन के साथ की है उस पर भी हम चर्चा करने वाले हैं। तो Bombay in transition the growth and social ecology of colonial city 1880 से 1980 के मध्य, तो उन्होंने लगभग 100 वर्षों का बम्बई शहर का क्रमिक विकास दर्शाया है। कितने वर्षों का? लगभग 100 वर्षों का क्रमिक विकास इन्होंने बताया है इस पुस्तक में। और 1986 में यह पुस्तक लिखी गई है। इसमें इन्होंने औपनिवेशिक शहर या औपनिवेशिक बंदरगाह बम्बई का उन 1880 से लेकर 1980 के मध्य, यानी आज़ादी से पहले और आज़ादी के बाद का अध्ययन किया है। जब ये कहते हैं औपनिवेशिक बंदरगाह, तो ये कुल तीन प्रेसिडेंसी शहर थे उस समय जो ब्रिटिश राज्यों की राजधानियां थी। कौन-कौन से थे? एक बंबई था, एक मद्रास उस समय उस सॉरी चेन्नई है, उसको उस समय मद्रास कहते थे, और एक कोलकाता, उस समय इसको कलकत्ता कहते थे। तो एक प्रश्न तो ये पूछा गया था कि इस पुस्तक का नाम क्या है, और एक प्रश्न ये पूछा गया था कि बंबई के साथ साथ इन्होंने किन औपनिवेशिक बंदरगाहों की चर्चा की है, तुलना की है। तो कलकत्ता और मद्रास इनको औपनिवेशिक बंदरगाह या प्रेसिडेंसी शहर इनको कहा जाता है। इनके मध्य भी तुलना की गई है इस पुस्तक के अंदर। तो ये क्रमिक रूप से बताया गया है कि औपनिवेशिक शासन और उसके बाद किस प्रकार से बंबई शहर का ऐतिहासिक रूप से, जनसंख्या रूप से, व्यापारिक रूप से, सामाजिक रूप से विकास हुआ है। ऐतिहासिक, जनसंख्यात्मक, व्यापारिक, सामाजिक, पारिस्थितिक क्षेत्रों का समग्र अध्ययन इसमें किया गया है और क्रमिक जो विकास हुआ है उसके बारे में बताया गया है। तो अब की बार प्रश्न यहां से पूछा जा सकता है कि किस पक्ष का अध्ययन है वो Meera kosambi के द्वारा किया गया है। इनमें इन्होंने जनसंख्या के अध्ययन के लिए जो दशकीय जनगणना होती है उस पे इन्होंने आधार बनाया है, उसके आधार पे इन्होंने वर्णन किया है कि किस प्रकार से बंबई शहर की जनसंख्या वो बढ़ रही है। और इन्होंने बंबई शहर और बंबई के जो उपनगर थे उनकी भी तुलना की है। बंबई शहर का इन्होंने प्रजाति अध्ययन किया, जनसंख्यात्मक अध्ययन किया, यानी टोटल प्रकार से इन्होंने अध्ययन किया। जब हम केस स्टडी करते हैं तो उसके सभी पक्षों का अध्ययन करते हैं। तो बंबई शहर के लगभग सभी पक्षों का अध्ययन उन्होंने किया, साथ में तुलना की, तुलना दो शहरों के साथ की, कलकत्ता और मद्रास के साथ, और बंबई की उसके जो उपनगर थे उसके साथ तुलना की और कहा कि आज़ादी के बाद 1951 के बाद से जो उपनगरों में जनसंख्या है उसमें वृद्धि हो रही है। तो ये इनका सबसे महत्वपूर्ण अध्ययन रहा है बंबई शहर, और इसमें उन्होंने प्रत्येक प्रकार से बंबई शहर के विकास को, इसके प्रभाव को बताने की कोशिश की है। आगे है crossing threshold feminist essays in social history. ये पुस्तक है, ये 2011 में आई है। इस पुस्तक में इन्होंने 19वीं शताब्दी में, नोट कर लेना कौन सी शताब्दी में, 19वीं शताब्दी में पश्चिम भारत में, क्योंकि महाराष्ट्र, गुजरात, राजस्थान ये पश्चिम भारत में माने जाते हैं, तो इन्होंने ज्यादातर महाराष्ट्र और उस समय जो केंद्र था भारत का, चाहे आर्थिक राजधानी कहें, चाहे व्यापारिक राजधानी कहें, चाहे सांस्कृतिक राजधानी कहें, सब कुछ बम्बई ही था। महाराष्ट्र हमेशा से आगे रहा है एजुकेशन के मामले में, व्यापार के मामले में, सभी मामलों में। तो पश्चिम राजस्थान में बम्बई भी आ जाता है। तो यहाँ यानी पश्चिम भारत के अंदर महिलावादी आंदोलन, महिलावादी आंदोलन पे चर्चा की है और बताया है कि किस प्रकार से भारत के अंदर ऐतिहासिक रूप से महिला सुधार हुए हैं। तो अगर हम इसकी बात करें अगर औपचारिक रूप से महिला सुधारों की, तो इसकी शुरुआत होती है अठारह सौ उनतीस में, जब सती प्रथा पे बैन लगाया गया था। फिर अठारह सौ सैंतीस में, फिर अठारह सौ छप्पन में, अठारह सौ पचपन में, अठारह सौ बहत्तर के अंदर इस प्रकार से कार्मिक कानून बने हैं। तो ये महिलावादी आंदोलनों की एक जीत रही है, उसके परिणाम रहे हैं जो इन्होंने इस पुस्तक में लिखे हैं। धर्मानंद kosambi जो इनके दादाजी थे, इन पे भी इन्होंने लिखा है इनिशियल राइटिंग 2013 के अंदर। एक इनकी पुस्तक है gender culture and performance, gender culture and performance Marathi theatre and cinema before independence 2015 में ये पुस्तक आई है। इन्होंने क्या लिखा है, आजादी के बाद महाराष्ट्र का जो सिनेमा है, जो थिएटर है, उसमें जो सांस्कृतिक या जो साहित्य है उसमें महिलाओं की क्या स्थिति रही है, महिलाओं को किस प्रकार से दर्शाया गया है और कौन-कौन से प्रमुख थिएटर रहे हैं, नाटककार रहे हैं, लेखककार रहे हैं, इस पुस्तक में इन्होंने काफी अच्छे तरीके से उनको बताया है। तो इस पुस्तक में इन्होंने 19वीं शताब्दी के अंत और 20वीं शताब्दी के प्रारंभ में, 19वीं शताब्दी के अंत और 20वीं शताब्दी के प्रारंभ में महाराष्ट्र के सिनेमा थिएटर का अध्ययन उन्होंने किया है, जहां पे सिनेमा में आ जाता है और थिएटर के अंदर उसके बैकग्राउंड में जो छोटे-छोटे कला केंद्र होते हैं वो भी शामिल होते हैं। तो इस पुस्तक में इन्होंने मराठी नाटककार विष्णुदास भावे, बीपी किर्लोस्कर, बलवंत पांडुरंग किर्लोस्कर के बारे में भी लिखा है। महिला कलाकारों की स्थिति को इस पुस्तक में इन्होंने दर्शाया है कि किस प्रकार से नगरीय जीवन में महिलाओं की स्थिति है वो रहती है और थिएटर के अंदर महिलाओं की क्या भूमिका रही है, महिलाओं का किस प्रकार से चित्र चित्रण होता रहा है। तो ये इनकी महत्वपूर्ण पुस्तक है, बंबई वाली है और बंबई के बाद में ये पुस्तक है जो इनकी महत्वपूर्ण है। अब की बार बहुत कम चांस है कि किताबों के नाम पूछे जाए, हो सकता है पूछ भी लिया जाए, लेकिन कम पूछे जाएंगे। अब की बार इनके तुलनात्मक अध्ययन, इनके किन पे इन्होंने मुख्य रूप से लिखा है, इनके विषय वस्तु क्या रही है, इन अध्ययन विधि इनकी क्या रही है। अगली पुस्तक है इनकी इंटरसेक्शन 2000 में है ये, social culture trade in Maharashtra.
तो इस पुस्तक को Meera kosambi ने संपादित किया है। क्या किया है? संपादित। संपादित करने और लिखने में फर्क होता है। संपादित करना और लिखना अलग-अलग होता है। लिखता जब कोई है वो अकेली पुस्तक लिखता है, वो अकेला व्यक्ति होता है, राइटर होते हैं उसके एक या दो हो सकते हैं, तीन हो सकते हैं, चार हो सकते हैं, वो उसके राइटर होते हैं। तो ये इनके द्वारा संपादित की गई है। संपादित से मतलब है कि निबंध लिखे जाते हैं, आर्टिकल्स लिखे जाते हैं। लगभग एक विषय दे दिया जाता है कि आपको नारी आंदोलन से संबंधित ऐसे है वो देने हैं। नारी आंदोलन पे आर्टिकल लिखे जाते हैं, अलग-अलग आर्टिकल लिखे जाते हैं अलग-अलग लोगों के द्वारा, और वो फिर एक साथ पुस्तक के रूप में प्रकाशित किए जाते हैं। तो जो पुस्तक को प्रकाशित करवाता है उसे संपादक कहते हैं। तो इस पुस्तक में जो निबंध है, आर्टिकल्स हैं, वो है नगरीय जीवन में महिलाओं की स्थिति के बारे में, अनुसूचित जाति के बारे में, विधवाओं के बारे में, विधवाओं पे भी काफी कुछ कार्य किया है, समाज सुधार आंदोलन के बारे में जो पहचान है, चाहे वो अनुसूचित जनजाति जाति की पहचान हो या फिर महिलाओं की पहचान हो, उन पे चर्चा की गई। स्थानीय जो रिलीजन है, लोकल जो रिलीजन है, ऊपर वाला अच्छे से दिखाई नहीं दे रहा है, ठीक है, अब दिखाई दे रहा होगा। तो ये इस प्रकार से इन्होंने बहुत सारे एसेज इसमें लिए हैं और इसको संपादित किया है। इनकी अगली पुस्तक है Mahatma Gandhi and Prema Kantak, exploring a relationship, exploring history. इसमें इन्होंने गांधीवादी लेखिका और विचारक प्रेमा कांतक के जीवन परिचय के बारे में, उनके व्यक्तित्व के बारे में और उनके कार्यों का वर्णन इसमें इन्होंने किया है। तो एक लेखिका ये हो गई। नोट करते जाना कि किन किन के बारे में Meera kosambi ने लिखा है। इनकी अगली पुस्तक है फेमिनिस्ट विजन और थ्रेसन अगस्ट मैन्स kosambi Kashibai Kanitkar and the engineering of Marathi literature. Feminist vision, feminist vision क्या रहा है पुरुषों के खिलाफ। तो इस पुस्तक में इन्होंने मराठी भाषा की प्रथम महिला लेखिका काशीबाई कानिकर, काशीबाई कानिकर के बारे में लिखा है और engineering of Marathi literature, Marathi साहित्य में किस प्रकार से महिलाओं को दिखाया गया है पुरुषों के खिलाफ, या किस प्रकार से पुरुष है वो महिलाओं के बारे में सोचते हैं, महिलाएं हैं वो पुरुषों के बारे में सोचती है। तो इसमें इन्होंने जिस लेखिका को उठाया है उसका नाम है काशीबाई कानिकर। इन्होंने देखो जो लेखिका है, साहित्यकार हैं और जो सिनेमा से जुड़े हुए हैं, जो समाज सुधारिका है, इनको लिया है, इनको अपने अध्ययन की विषय वस्तु बनाई है। तो प्रश्न किसी भी प्रकार से पूछा जा सकता है, अपने को पता होना चाहिए कि इनके अध्ययन की विषय क्या रहा है, इनका अध्ययन का कंटेंट क्या रहा है। तो काशीबाई कानिकर के लेखक लेखन का वर्णन है वो इस पुस्तक में किया गया है। इनकी एक पुस्तक और है पंडिता रमाबाईज अमेरिकन अनकाउंटर्स, पंडिता रमाबाई। तो जितने भी लेखिकाओं के बारे में इन्होंने लिखा है, महिलाओं के बारे में लिखा है, उनमें सबसे ज्यादा पंडिता रमाबाई के बारे में इन्होंने लिखा है। पंडिता रमाबाई मैं पहले भी बता चुका हूं, एक बहुत बड़ी भारत की समाज सुधारिका रही है। इन्होंने महिलाओं की शिक्षा के लिए, जो कम आयु में विधवा हो जाती है उनके लिए, और जो आर्य महिला आर्य समाज की स्थापना भी पंडिता रमाबाई के द्वारा की गई है। ये अमेरिका में भी इन्होंने कार्य किया था, इन्हीं बारे में इस पुस्तक में बताया गया है, American Encounters the people of the United State उन्नीस सौ नवासी, सॉरी अठारह सौ नवासी। ये पुस्तक 2003 में लिखी गई है, लेकिन पंडिता रमाबाई के अठारह सौ नवासी में जो कार्य किए गए थे उन पे लिखी गई है। निवेदन, ये भी एक ऑटोबायोग्राफी है धर्मानंद kosambi की, 2011 में ये लिखी गई है। तो प्रश्न आ सकता है कि धर्मानंद kosambi की ऑटोग्राफ बायोग्राफी है, उनका नाम क्या है, तो क्या हो जाएगा? निवेदन। The fragmented feminism the life and letters of Anandibai Joshi. तो इस पुस्तक में इन्होंने किनके बारे में लिखा है? आनंदीबाई जोशी के बारे में लिखा है, उनके जीवन के बारे में इन्होंने लिखा है। यानी कुल मिलाकर मीराबाई kosambi ने बहुत सारी ऐसी लेखिकाओं को, समाज सुधारिकाओं को दुनिया के सामने प्रस्तुत किया है। और इतना कुछ होते हुए भी भारतीय समाजशास्त्र में Meera kosambi भी एक गुमनाम सा चेहरा है, कभी-कभी पढ़ने को मिलता है। डीडी kosambi, अनसेटलिंग द पास्ट, ये इनकी 2004 में पुस्तक आई है। ये भी Meera kosambi के द्वारा संपादित की गई है। एक पुस्तक और है, वो भी पंडिता रमाबाई पे है, Pandita Ramabai life and landmark writings, ये पुस्तक इनकी 2019 में आई है। ये पुस्तक इनकी कब आई है? 2019 में आई है। इसमें इन्होंने पंडिता रमाबाई के जीवन परिचय पर प्रकाश डाला है और उनकी विदेशी यात्राओं के बारे में वर्णन किया है। अगली पुस्तक है इनकी वोमेन राइटिंग जेंडर, 2012 में है। इस पुस्तक में इन्होंने छह महिला लेखकों के लेखन कार्य का वर्णन किया है। ये छह महिलाएं कौन कौन सी है? काशीबाई कानिकर, इंदिराबाई, विभावरी सुरूरकर, गीता साने, शकुंतला परांजपे और प्रेमा कार्तिक। ये छह महिलाएं हैं। इस पुस्तक में इन्होंने लिखा है वोमेन राइटिंग जेंडर 2012 के अंदर। अब पर्सन, तीन पर्सन थे, वो कौन कौन से आए थे? एक पर्सन तो ये आया था पिछली बार कि बॉम्बे इन ट्रांजिशन पुस्तक किनके द्वारा लिखी गई है, Meera kosambi ने किस शहर का अध्ययन किया, बम्बई शहर का किया, और बम्बई शहर की तुलना या किन तीन शहरों के बारे में तुलनात्मक अध्ययन Meera kosambi के बारे में किया गया था, औपनिवेशिक बंदरगाहों के बारे में। तो बम्बई, कोलकाता, सॉरी कलकत्ता और मद्रास, अब तीनों के ही नाम चेंज हो चुके हैं। ये तीन पर्सन पिछली बार आए थे और अब की बार इनकी अध्ययन क्षेत्र के बारे में, इनकी जो महिला किनके बारे में लिखा है, इनके बारे में लिखा जा सकता, पूछा जा सकता है प्रश्न। अब आपके कोई भी प्रश्न है तो वो आप पूछ सकते हैं। और यही है कि RPSC assistant professor में पिछली बार ये नौ थिंकर्स थे, उनमें से छः पे मैंने क्लासेस लगाई थी, तो लगभग प्रश्न वो उसी में से आए थे। लगभग क्या सारे जो प्रश्न बनाए थे, एक तो लास्ट दिन बनाया था एक दिन पहले, उसमें से तीन प्रश्न पूछे गए थे। तो उम्मीद है अब की बार भी आप लोगों को निराश नहीं करेंगे और आरपीएससी मुझे निराश नहीं करेगी। तो एक एक करके हम इन सबको पढ़ेंगे। आपने इतने प्रेम से मुझे सुना, इसलिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। हाँ, जाते जाते लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब अगर नहीं किया है तो वो भी कर दे, इससे मोटिवेशन मिलता है और बगैर मोटिवेशन की इस दुनिया में कुछ भी नहीं होता है। आपको भी मोटिवेशन मिलता है एक अच्छी जॉब का, एक इकोनॉमिक रूप से तभी कुछ कर पाते हैं। तो मोटिवेशन अगर आपको कोई दूसरा करता है तो ठीक नहीं है, तो अपने आप को भी मोटिवेट करते जाइए, क्योंकि बगैर मोटिवेशन के ये एक ईंधन का काम करता है। अब आपने चंद्रयान भेजा है, चंद्रयान आगे क्यों जा रहा है? क्योंकि उसमें ईंधन है। अगर ईंधन खत्म हो गया ना तो वो आगे नहीं बढ़ पाएगा। इसी प्रकार से अगर हमारा मोटिवेशन खत्म हो गया तो हम भी आगे नहीं बढ़ पाएंगे। मोटिवेशन हमारे लिए ईंधन का काम करते हैं। तो खुद मोटिवेट हो, होते रहिए, औरों को करते रहिए, पॉजिटिव सोचिए। जो हम सोच सकते हैं वो हम पा सकते हैं। आप सच्चे दिल से मेहनत करेंगे, लगन से प्रयास करेंगे तो मंजिल है वो जरूर मिलेगी। धन्यवाद।